uttar pradesh में विधानसभा चुनाव जैसे जैसे करीब आते जा रहे हैं, वैसे वैसे सभी पार्टियां अपना पूरा दमखम लगा रही हैं। यूपी के सियासी रण में priyanka ghandi पहले से ही काफी सक्रिय हैं और अब राहुल गांधी ने भी कमर कस ली है। uttar pradesh में कांग्रेस का जन जागरण अभियान चल रहा है और आज बारी गांधी परिवार के गढ़ अमेठी की है। जी हां, आज 18 दिसंबर को राहुल गांधी इस अभियान में शिरकत करेंगे और यहां से वो 15 किलोमीटर की पद यात्रा भी करेंगे। उनके साथ priyanka ghandi वाड्रा भी पदयात्रा में शामिल होंगी। आपको बता दें, राहुल गांधी सुबह 11 बजे से 12:30 बजे तक कॉल हाउस से रामलीला मैदान के बाद जगदीशपुर के लिए रवाना होंगे। इसके बाद 12:30 से 3 बजे के करीब जगदीशपुर से हरिमऊ जनजागरण अभियान पदयात्रा में शामिल होंगे। इसके बाद करीब 3 से 4 बजे तक कॉर्नर मीटिंग में हरिमऊ में रहेंगे और इसके बाद 4 बजे से 5:15 बजे तक हरिमऊ से भूमऊ गेस्ट हाउस के लिए वो प्रस्थान करेंगे। इसके अलावा 6 बजे के करीब भूमऊ गेस्ट हाउस में आगमन होगा, जिसके बाद राहुल गांधी, priyanka ghandi 19 दिसंबर यानी कि कल 11:30 बजे भूमऊ गेस्ट हाउस से रिफॉर्म्स क्लब रायबरेली के लिए रवाना हो जाएंगे। उसके साथ ही आपको बता दें, दोपहर 12 से 2 बजे के बीच women's town hall reforms club Raebareli में वो रहेंगे। तो ऐसे में पूरा ये 2 दिन का कार्यक्रम रहने वाला है राहुल गांधी और priyanka ghandi का। और आज से ये कार्यक्रम शुरू हो रहा है, जहां पर आपको बता दें गांधी परिवार का गढ़ कहा जाता है अमेठी, और उसी अमेठी में आज मोर्चा संभालने के लिए राहुल और प्रियंका दोनों पहुंच रहे हैं। साथ ही 15 किलोमीटर की पद यात्रा भी दोनों करेंगे।